हेलो दोस्तों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं नेम रिएक्शन, जो काफ़ी बार बोर्ड परीक्षा में पूछा जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। तो wurtz Fittig अभिक्रिया होता क्या है? तो जब हम एल्किल हैलाइड और एरिल हैलाइड को सोडियम और शुष्क ईथर की उपस्थिति में क्या कराते हैं, अभिक्रिया कराते हैं, तो हमको क्या प्राप्त होता है, एल्किल एरिन प्राप्त होता है। आइए रिएक्शन देखते हैं। ये क्या है, ये आपका एल्किल हैलाइड है। एक क्या है, ये एल्किल हैलाइड है। और क्या ले लो, सोडियम ले लिया हमने, और क्या लिया एक और एल्किल हैलाइड। इसकी अभिक्रिया किसकी उपस्थिति में कराते हैं, शुष्क ईथर। शुष्क ईथर की उपस्थिति में कराएंगे तो हमको क्या मिलेगा, एल्किल एरिल मिलता है। तो हमको क्या प्राप्त होता है, एल्किल एरीन प्राप्त होता है। अब देखो एक्स क्या क्या हो सकता है, ये एक्स हो सकता है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये हो सकता है। इसका रिएक्शन क्या है, इसके लिए हम क्या करते हैं, शॉर्टकट लगा लो। ऐसे क्या किया है, ये क्या बहुत आसान है। यहाँ पे हमको क्या पता मिल गया, एल्किल एरीन प्राप्त होता है। यहाँ पर एल्किल एरीन प्राप्त हुआ। इसको नोट कीजिए, ये क्या है, नेम रिएक्शन है और ये बोर्ड परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है, रिपीट किया जाता है। अब देखो एग्जाम्पल, अगर इसको एक एग्जाम्पल से ले लो, इसको इस, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अब मान लो हम क्या कर रहे हैं, यक्स के जगह पे क्या ले लो, क्लोरीन ले लो। यक्स के जगह पे क्या ले लिया, क्लोरीन ले लिया, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, क्लोरोबेंजीन। ये हो गया क्लोरोबेंजीन हो गया। सोडियम है, यक्स के जगह पे क्या ले लो भाई, क्लोरीन ले लो, तो हो जाएगा क्या ये, यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, ये ये हो गया एल्किल क्लोराइड है, ये एल्किल क्लोराइड। अब यहाँ पे अपना बन गया एल्किल एरीन बन गया, प्लस क्या निकल गया, एन ए सी एल। और प्रीवियस केस में क्या निकला था, एन ए एक्स। ये एक्स क्या क्या हो सकता है, fluorine, chlorine, bromine and iodine. तो इसको नोट कीजिए। अब हम बात करेंगे किसकी, फिटिग अभिक्रिया के बारे में बात करेंगे। तो इसको मिटाते हैं। और एक चीज़ और, यहाँ पे आर क्या क्या हो सकता है, आर हमारा हो सकता है कोई भी क्या है, एल्काइल ग्रुप। यहाँ पे कोई आर एल्काइल ग्रुप हो सकता है, जैसे सी एच थ्री हो सकता है, सी टू एच फाइव हो सकता है, ई टी सी। तो इसको नोट कीजिए। अब हम बात करेंगे किसकी, फिटिग अभिक्रिया के बारे में बात करेंगे। तो इसको मिटाते हैं। अब हम बात करेंगे किसकी, फिटिग अभिक्रिया के बारे में बात करेंगे।
तो, तो हम बात किसकी करेंगे अब? फिटिग अभिक्रिया की बात करेंगे। फिटिग अभिक्रिया के लिए क्या हम लेते हैं? फिटिग अभिक्रिया के लिए लेते हैं सबसे पहले हम क्या, एरिल हैलाइड। फिटिग अभिक्रिया के लिए हम क्या लेंगे? Aryl halide. Wurtz Fittig अभिक्रिया के लिए हम क्या ले रहे थे? एराइल हैलाइड ले रहे थे, और इसके साथ क्या ले रहे थे? एक एल्काइल हैलाइड। लेकिन इसमें डिफरेंस क्या है? इसमें हम फिटिग अभिक्रिया में क्या लेते हैं? फिटिग अभिक्रिया में हम लेते हैं केवल एरिल हैलाइड लेते हैं। तो जब एरिल हैलाइड लेते हैं और क्या ले लो तुम, सोडियम, और इसकी अभिक्रिया किसके साथ कराओगे? शुष्क ईथर के साथ कराएंगे। तो जब एरिल हैलाइड की अभिक्रिया किसके साथ कराते हैं? शुष्क ईथर के साथ कराते हैं, तो एक बहुत ही प्यारा सा प्रोडक्ट बनता है। इसका कितने मोल ले लो? टू मोल से ले लिया, और यहाँ पर भी हमने क्या लिया? टू मोल्स लिया। तो निकल क्या जाएगा? निकलेगा क्या? Two N A X, sodium halide निकल जाएगा। और यहाँ पे बनेगा क्या? कंपाउंड बनता है, इसको क्या बोलते हैं? डाईफेनिल, इसको डाईफेनिल बोलते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम और नेम रिएक्शन के बारे में बात करेंगे। धन्यवाद।